हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comicworld2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं राज भारती का नॉवेल अनहोनी का चौथे भाग में। वह कयामत की सुबह थी। रोशन राय को उठाकर जब रौली ने वह दिल दहला देने वाली खबर सुनाई तो रोशन राय की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। जिस घोड़े में उसकी जान थी उसकी जान निकाल ली गई थी। अस्तबल के चौकीदार को बांधकर सफ़ेद घोड़ा निकाला गया और उसे हवेली के फाटक पर लाकर उसकी गर्दन तन से जुदा कर दी गई। यह वारदात अंजाम देने वाले तीन थे। अपना काम निपटा के वे तीनों विभिन्न दिशाओं में निकल गए थे। रोशन राय कोशिश रोशन राय लाख कोशिश के बावजूद भी ये ना जान सका कि आखिर ये वारदात किसने की। हालांकि इतना तो वह समझ ही गया था कि इस वारदात के पीछे राजा सलीम के अलावा और कोई नहीं हो सकता। रोशन राय अभी तक संतुष्ट व निश्चित था निश्चिंत था कि राजा सलीम आंख खोल दी थी। राजा सलीम ने अपने इंतकाम कमाल होशियारी व ज़्यादा दिलेरी के साथ लिया था। रोशन राय ने अपनी पूरी कोशिश कर डाली कि राजा सलीम के खिलाफ कोई सबूत, कोई सुराग हाथ लग जाए, लेकिन वह नाकाम रहा। बाबू करंट ने अपने दो साथियों के साथ कुछ इस अंदाज में यह वारदात की थी कि कोई सुराग, कोई सबूत न छोड़ा था। अब दोनों दोस्तों के बीच नफरत की दीवार खड़ी हो गई थी। दोनों ने एक दूसरे के सामने ऐसा ऐसा कुछ जाहिर नहीं किया था। दोनों के बीच दिखावे की दोस्ती बरकरार थी और दोस्ती के इस पेड़ को गिराने में रोशन राय का ज़्यादा हाथ था। पहल पहल उसने की थी और राजा सलीम ने सबूत होने के बावजूद रोशन राय से कोई गिला शिकवा नहीं किया था, जबकि रोशन राय के पास कोई सबूत ना होने के बाद भी उसके दिल में इंतकाम की आग भड़कती जाती। इसके बाद चुनाव आ गए। हालांकि दोनों के क्षेत्र अलग अलग थे और इससे पहले कि रोशन राय ने कभी चुनावों में भाग लेने की कोशिश भी नहीं की थी, लेकिन इस बार दोनों ने एक ही क्षेत्र से इलेक्शन लड़ने की ठान ली। दोनों ने ही अपनी अपनी पार्टियों से टिकट प्राप्त कर ली और चुनाव की गहमा गहमी शुरू हो गई। दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। रोशन राय की कोशिश होती थी कि जहां राजा सलीम की जनसभा हो वहीं उसका भी जलसा हो। परिणाम स्वरूप दोनों की जनसभाएं हंगामों की भेंट चढ़ने लगी और फिर वह वक्त भी आ गया जब दोनों दोस्त खुलकर एक दूसरे के आमने सामने आ गए। दोस्ती अंदर ही अंदर दुश्मनी में बदली और फिर इसने राजनीतिक रंग ले लिया। फिर वह वक्त आया कि दोनों उम्मीदवारों ने एक ही दिन, एक ही जगह और एक ही वक्त जनसभा का ऐलान कर दिया। दोनों ये बात अच्छी तरह जानते थे कि इस ऐलान का क्या नतीजा निकलेगा। उन दोनों के ही समर्थकों ने अपना अपना स्टेज बनवाने की कोशिश की। खूब हंगामा हुआ, खून खराबा हुआ, गोलियां चली। राजा सलीम के बाजू में भी एक गोली लगी। रोशन राय को भी घाव आए। दोनों उम्मीदवार अपने अपने जख्म चाटते अपने अपने इलाकों में वापस चले गए। जलसा कोई ना कर सका। इस आपस के टकराव और टकराव में गुंडागर्दी का नतीजा वही निकला जो निकलना चाहिए था। उस उस क्षेत्र से एक तीसरा आज़ाद उम्मीदवार विजयी रहा। इस शिकस्त ने उन दोनों के दिलों में इंतकाम की आग और भी भड़का दी। अब दोनों दुश्मन एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए जो चाहते कर गुजरते और छिपाने की बजाय ढिंढोरा पीट देते कि ये काम उसने किया है।
अब दोस्ती थी तो अपने शिखर पर थी, अब दुश्मनी हुई तो उसकी भी सीमा ना रही। अब दोनों एक दूसरे की जान के दुश्मन थे और इस दुश्मनी का एक बेहद घिनौना रूप तो तब सामने आया कि इस बीच राजा सलीम के बेटे की बहू को डाकुओं के एक गिरोह ने अगवा कर लिया। रोशन राय तब जब रोशन राय तक जब ये खबर पहुँची तो उसने राजा सलीम की बहू को डाकुओं के सरदार से फिरौती देकर अपने कब्जे में कर लिया और फिर उसकी लाश राजा सलीम की हवेली भिजवा दी। राजा सलीम तड़प कर रह गया। यूँ राजा सलीम अब किसी मौके की तलाश में था कि मौका खुद ब खुद चलकर उसके पास आ गया। नमीरा की जुबानी जो कुछ मालूम हुआ उससे ज़ाहिर होता था कि रोशन राय के लिए अपनी इस बहू के लिए कोई महत्व न था। उसने खुद ही उसके साथ शैतानों का सा व्यवहार किया था, लेकिन थी तो वह रोशन राय की बहू ही ना। उसके इकलौते बेटे समीर राय की बीवी। उसने मास्टर हाकम अली को शाबाशी देकर और इनाम का वायदा करके चंद हिदायतों के साथ रुखसत किया और अपनी प्लानिंग तैयार करने लगा। और फिर इसी प्लानिंग के अनुसार बाबू करण ने हाकम अली के घर से नमीरा को उठाया और उसकी हत्या करके उसे कालीन में लपेटा और रातों रात उस सड़क पर डाल आया जो हाईवे की, हाईवे को मिलाती थी। तो दूसरी तरफ़ से रोशन गढ़ी को जाती थी। ज़ाहिर था कि जिसकी भी नज़र उस कालीन पर पड़ेगी, वो इस खबर को हवेली में रोशन राय तक ज़रूर पहुंचाएगा। अब इसका क्या कहिए कि वह पहला शख्स खुद उसका पति समीर राय ही निकलेगा। समीर अपनी बीवी की गुमशुदगी से परेशान था। हालात बता रहे थे कि उसकी बीवी, जैसा कि उसे बताया गया था, मरी नहीं है। और जब उसने अपनी बीवी की तलाश में सरगर्मी दिखाई तो वह इस राज के नज़दीक पहुँचने लगा तो उसके बाप ने उसे बम्बई लौटने पर मजबूर कर दिया। समीर ने हवेली छोड़ दी। वह अपनी माँ की आँखों में आँसू नहीं देख सकता था। अब उसे क्या पता था कि जिन आंसुओं की वजह से उसने हवेली छोड़ना मंजूर कर लिया, वे आँसू खुद उसकी आँखों में भर जाएँगे। उसकी बीवी यूँ राह में मिल जाएगी। नमीरा की लाश देखकर उसके दिल में टीसे सी उठी। जब्त संयम के तमाम बंद दुख के रैले में बह गए। वह फूट फूट कर रो दिया। रौली और होली उसे वापस हवेली ले जाना चाहते थे, लेकिन उसने जाने से इनकार कर दिया। उसने अपनी नमीरा की लाश को अपने हाथों में उठाया और उसे गाड़ी की पिछली सीट पर डाल दिया और खुद भी उसके साथ बैठ गया। चलो मुंबई चलो, उसने बेहद सर्द लहजे में हुक्म दिया। रौली ने जब समीर को लाश के साथ पिछली सीट पर बैठे देखा तो समझ लिया कि समीर अब किसी कीमत पर हवेली नहीं लौटेगा। उसने फ़ौरन फैसला किया और रोहली को एक और बंदे के साथ वापस हवेली जाने को कहा और ख़ुद दो बंदों के साथ गाड़ी में बैठ गया और ड्राइविंग सीट संभाल ली और गाड़ी समीर राय के आदेशानुसार मुंबई की तरफ़ रवाना हो गई। गाड़ी की नज़रों से ओझल हो जाने के बाद होली और उस बंदे ने कालीन को रोल किया। वह इस वक्त हवेली से 10-15 किलोमीटर के फासले पर थे, पर संयोग से उन्हें एक ऊँट गाड़ी में लिफ्ट मिल गई। यह ऊँट गाड़ी रोशनगढ़ी की ही थी, इसलिए उन्हें हवेली तक पहुँचने में थोड़ा वक्त तो लगा, लेकिन दिक्कत कोई नहीं आई। होली ने हवेली में पहुंचकर कालीन बरामदे में रखवाया और खुद रोशन राय की तलाश में चल पड़ा। उसकी नज़र नफीसा बेगम की खास सेविका लौंगसरी पर पड़ी और वो लपक कर उसके पास पहुँचा। क्या हुआ? लौंगसरी ने होली की परेशान सूरत देखकर पूछा था। मालिक कहाँ है? होली ने उल्टा सवाल किया। वह मालकिन के साथ नाश्ता कर रहे हैं, लौंगसरी ने बताया। जब नाश्ता कर ले तो उन्हें खबर दे देना कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, बहुत ज़रूरी काम है। लौंगसरी जब अंदर पहुँची तो रोशन राय नाश्ता कर चुका था।
लॉन्गसरी ने आदर भाव से झुकते हुए कहा, मालिक, वो होली आया है, कोई खबर लाया है। होली आया है? रोशन राय ने चौंक कर घड़ी देखी। क्या उसके साथ रौली भी है? नहीं मालिक, अकेला है। ठीक है, मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ, तुम उसे वहाँ भेज दो। रोशन राय नफीसा बेगम के चेहरे पर नज़र डालता हुआ उठ गया। वो बड़ी शान के साथ चलता हुआ कमरे से निकल गया। वह अपने मुलाकात के खास कमरे में पहुंचकर सोफे पर बैठा ही था कि उसके मोबाइल फ़ोन की घंटी बजी। मोबाइल का बटन दबाकर उसने बड़े गंभीर लहजे में कहा, हेलो। <laughs> उधर से एक जहरीला कहकहा सुनाई दिया, कौन हो तुम? रोशन राय भड़क उठा। <laughs> उधर से फिर कहकहा उभरा। अब रोशन राय ने फ़ौरन ही इस आवाज़ को पहचान लिया। यह कहकहा सुनकर वह अंदर ही अंदर खौफजदा हो गया। वह अच्छी तरह जानता था कि इस जहरीली हंसी के पीछे ज़रूर हंसने वाले की फतेह की खबर होगी। उसकी फतेह चालें रोशन राय की कोई शिकस्त। यह धड़कते वह धड़कते दिल के साथ खबर का इंतज़ार करने लगा, लेकिन उधर से संबंध विच्छेद कर लिए गए। लाइन कट गई। रोशन राय ने अपना मोबाइल बंद करके एक झटके से उसे सोफे पर फेंक दिया। तभी एक मुलाजिम अंदर आया और हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। होली आया है? रोशन राय ने पूछा। जी मालिक, भेजो उसे। नौकर के बाहर निकलते ही होली सहमा सा कमरे में दाखिल हुआ। उसकी सूरत देखते ही रोशन राय ने अंदाज़ा लगा लिया कि वह कोई परेशान कुन खबर लाया है। मुंह खोल, क्या मुसीबत आई है, बोलता क्यों नहीं? रोशन राय ने झुंझला कर कहा। मालिक, मेरे पास कोई अच्छी खबर नहीं। होली धीरे से बोला। अरे बाबा, मेरे पास जो भी तेरे पास जो भी खबर है वो बता, ज़्यादा ड्रामा ना कर। रोशन राय सर्द लहजे में बोला। मालिक, यहाँ से कोई दस बारह किलोमीटर दूर हमें सड़क पर एक लिपटा हुआ कालीन पड़ा मिला। मैंने और रौली ने उसे खोला तो मालिक उसमें से छोटी मालकिन की लाश निकली। होली ने बदस्तूर सहमे सहमे लहजे में खबर सुनाई। छोटी मालकिन की लाश? तेरा मतलब है समीर राय की बीवी की लाश? इस खबर से रोशन राय की रीढ़ की हड्डी में सर्दी दौड़ा दी। उसने घबरा कर तस्दीक चाही थी। जी मालिक। होली ने तस्दीक कर दी। मालिक, लाश तो छोटे मालिक बम्बई ले गए। वह हवेली वापस आने पर किसी भी तरह राज़ी ना हुए। रोली उनके साथ गया है और मैं यहाँ आपके पास आ गया। मैं वह कालीन ज़रूर ले आया हूँ जिसमें छोटी मालकिन की लाश लिपटी हुई थी। कालीन बाहर बरामदे में पड़ा है। रोशन राय को इस वक्त कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। हर तरफ से बस कही कही की आवाज़ आ रही थी। यह कहकहा जहर में बुझा हुआ था, उसका दिल चीर रहा था। यह जहरीला कहकहा राजा सलीम का था। वे मुंबई तक गाड़ी में ही पहुंचे थे। मुंबई पहुंचने तक गाड़ी में मौत का सा सन्नाटा छाया रहा। किसी में हिम्मत ना थी कि वह समीर राय से कुछ कह सकता। रौली बस नज़र उठाकर आईने में देख लेता था। रोशन राय ने नमीरा का सिर अपनी गोद में सॉरी समीर राय ने नमीरा का सिर अपनी गोद में रखा हुआ था। वह बार बार सिर पर हाथ फेर कर उसका चेहरा देखता था। नमीरा का चेहरा जर्द था और उसके होठों पर हल्की सी मुस्कान थी। नमीरा के होठों की तराश कुछ ऐसी ही थी कि वह जब अपने होंठ हल्के से बंद करती थी तो यूँ महसूस होता था जैसे मुस्कुरा रही हो। वही मुस्कान मरने के बाद भी उसके बंद होठों पर मौजूद थी। समीर राय उसका चेहरा देखता तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते। पूरे रास्ते उसकी आंखों से गर्म गर्म आंसू निकलकर उसे गालों पर बहते रहे।
उसके आँसू पहुँचने वाला कोई न था। खुद उसे उन्हें रोकने की सुध नहीं थी। वह रोता या अपने आँसू पहुँचता। मुंबई में दाखिल होने से पहले रौली ने समीर राय से पूछा, मालिक कहाँ जाएँगे? हैं? समीर राय ने कई घंटे बाद किसी की आवाज़ सुनी तो चौंका। वह तो अपनी सुध में ही कब था। जब से उसने नमीरा की लाश देखी थी, उस पर दुखों के पहाड़ टूट पड़े थे। उसके तो हवास गुम थे। नमीरा की लाश के साथ वह हॉस्टल तो जा नहीं सकता था। क्षणिक सोच के बाद ही वह बोला, अपने बांद्रा वाले बंगले पर चलो। रौली समीर राय के इस फैसले से खुश हुआ। उसे खौफ था कि मालिक किसी ऐसी जगह चलने को ना कह दे जहाँ वह उनके साथ ना जा सके। वह समीर राय के साथ ही रहना चाहता था ताकि वह रोशन राय को हालात से आगाह करता रह सके। अपने बांद्रा वाले बंगले पर पहुंचकर समीर राय ने वहाँ मौजूद मुलाजिम दिलदार को ऊपर का बेडरूम खोलने का हुक्म दिया। फिर समीर राय ने नमीरा को गाड़ी से निकाला और उसे अपने कंधे पर डालकर ऊपर वाले उसी बेडरूम में ले गया। उसने बहुत धीरे से नमीरा को बिस्तर पर लिटाया, कुछ इस तरह की ठेस न लग जाए। फिर उसने उसके हाथ पाँव सीधे किए, सिर के नीचे तकिया ठीक किया और फिर फिर उसे कुछ ऐसी नज़रों से देखा जैसे उससे उसे अकेला छोड़कर जाने की इजाज़त मांग रहा हो। फिर वह तेज़ी से पलटा, बेडरूम से निकला, दरवाज़ा लॉक किया और तेज़ी से नीचे आया। रौली नीचे खड़ा दिलदार से बातें कर रहा था। समीर राय को आते देखा तो बड़े आदर भाव से उसकी ओर बढ़ाया। रौली, अब तुम जाओ, यहाँ मैं अब तुम्हें चंद मिनट भी बर्दाश्त नहीं करूँगा। फ़ौरन हवेली लौट जाओ और अब्बू से कह देना कि यहाँ आने की कोशिश ना करें। उनसे कह देना कि नमीरा की तरह अब उनका समीर भी उनके लिए मर गया। जाओ रौली, जाओ। बोलते बोलते उसके लहजे में जैसे आग भर गई थी। गुस्से से उसने अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। ठीक है मालिक, जैसी आपकी मर्ज़ी। रौली ने सिर नवाते कहा और फिर फ़ौरन पलट भी लिया। वो अपने दोनों साथियों के साथ गाड़ी में जा बैठा। उसने बड़ी महारत से गाड़ी बैक की और फिर तेज़ी से सीधा निकलता चला गया। जैसे डर हो कि अगर उसने ज़रा भी देर की तो कहीं समीर राय उसे गोली न मार दे। गाड़ी के गेट से निकलते ही समीर राय ने दिलदार को हुक्म दिया, दिलदार, गेट बंद कर दो। जी मालिक। दिलदार तेज़ी से गेट की तरफ़ भागा। समीर राय भीतर तक हिला हुआ था। जज्बात चैन नहीं लेने दे रहे थे। सहसा उसे नमीरा के अकेले होने का ख्याल आया। उसकी तन्हाई का ख्याल करके वह जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ फलांगता हुआ ऊपर पहुँचा और बेडरूम में दाखिल होकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। फिर बेड पर आ बैठा। वह बेकरारी से नमीरा का ठंडा सर्द हाथ थाम लिया और होठों ही होठों में बड़बड़ाया, नमीरा, मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हें तन्हा छोड़कर नीचे चला गया था। मैं अब्बू के कुत्ते को भगाने गया था। देखो, मुझे देर तो नहीं हुई ना, मैं फ़ौरन ही आ गया हूँ। नमीरा की मौत ने उसके दिलो दिमाग पर गहरा असर डाला था और यह असर बढ़ता ही जा रहा था। उसे नमीरा को हवेली में अकेले छोड़ने का गहरा रंज था। शादी करके वो तो जैसे उसे भूल ही गया था। वह तो संगीत की दुनिया व उसके हंगामों में कुछ ऐसा गुम था कि नमीरा उसके जहन से ही जैसे निकल गई थी। यहाँ तक कि नमीरा का आखिरी और चंद शब्दों का मार्मिक पत्र भी उसे हवेली लौटने को मजबूर नहीं कर सका था। मैं खुद को बहुत अकेली, बेहद तन्हा महसूस करती हूँ। हो सके तो मुझसे मिल जाओ। इस खत के मिलते ही वह तड़प उठा था। उसने फ़ौरन ही हवेली जाने का फैसला भी कर लिया था, पर बुरा हो संगीत भरी शामों का। कुछ दोस्त उसे एक म्यूज़िक कंसर्ट में ले गए। बस एक शाम गुजरी और नमीरा के उस पत्र से उभरी भावनाएँ धीमी पड़ गईं।
और फिर वह रोज़ जाने की सोचता, लेकिन वक्त टलता रहा। आज जाता हूँ, आज जाता हूँ कि सोचकर उसने घर फ़ोन भी नहीं किया था। बाप के लाख कहने पर भी समीर राय ने अपने पास मोबाइल नहीं रखा था। हाँ, वह कभी कभी अपने माँ को फ़ोन ज़रूर कर लिया करता था, वह भी अपने किसी दोस्त के मोबाइल से या एसटीडी बूथ से। माँ से ही नमीरा का कुशल क्षेम मालूम हो जाता था। फिर एक दिन समीर राय को बड़ी शिद्दत नमीरा की याद आई और उसने पक्का इरादा कर लिया कि कुछ भी हो जाए वह कल ज़रूर रोशनगढ़ी जाएगा। संयोग से उस वक्त उसे एक दोस्त को मोबाइल फ़ोन भी उपलब्ध था, सो उसने उसी वक्त माँ को अपने हवेली आने की इत्तला भी दे दी। काश उसे पता होता कि नमीरा के बुलावे पर न जाकर उसने कितनी बड़ी भूल कर दी है। भूल नहीं बल्कि अपराध, एक ऐसा अपराध जिसकी सज़ा वह ताजिंदगी काटता रहेगा, सिसकता रहेगा, बिलखता रहेगा। नमीरा उसकी मोहब्बत थी। उसने नमीरा से बड़ी चाह से शादी की थी और नमीरा ने भी उसके लिए अपने माँ बाप को छोड़ दिया था। हालाँकि समीर राय ने भी नमीरा को अपनाकर अपने माँ बाप को नाराज़ किया था, लेकिन ये और बात थी कि उन्होंने उसे अलग नहीं किया था। वे समीर को अलग कर भी नहीं सकते थे। समीर राय उनकी इकलौती संतान जो थी। समीर राय मृत नमीरा की सूरत देखे जा रहा था और उसके दिमाग में नमीरा के साथ बीते दिनों की फ़िल्म बड़ी तेज़ी से चल रही थी। वह बड़बड़ाए जा रहा था, रोए जा रहा था और नमीरा आँखें मूंदे होठों पर मुस्कान सजाए खामोशी से सुने जा रही थी। इसी तरह पूरी रात बीत गई। सुबह होते ही रोशन गढ़ी से नफीसा बेगम का फ़ोन आया। रिसीवर दिलदार ने उठाया। हेलो, वह बोला। कौन, दिलदार? उधर से नफीसा बेगम ने पूछा। जी मालकिन। सलाम मालकिन, मैं दिलदार बोल रहा हूँ। दिलदार ने उनकी आवाज़ पहचानते ही जवाब दिया। छोटे मालिक कहाँ हैं? नफीसा ने पूछा। वह तो जी ऊपर के कमरे में है जी, जब से आए हैं वहीं है जी। कमरा अंदर से बंद कर रखा है। मैंने और सरवरी ने ऊपर का कई बार चक्कर लगाया है, मगर दरवाज़ा बंद ही पाया है। दिलदार ने संक्षेप में रात की रिपोर्ट दे डाली। जा, अब ऊपर जा, नफीसा बेगम ने आदेश दिया। दरवाज़ा खटखटाकर बता कि मेरा फ़ोन है। अच्छा जी, जाता हूँ जी। दिलदार रिसीवर रखकर उठ गया। दिलदार की बीवी सरवरी किचन में नाश्ता तैयार कर रही थी। फ़ोन की घंटी सुन वह भी दिलदार के पास आ खड़ी हुई थी। दिलदार ने रिसीवर रखा तो उसने इशारे से पूछा, क्या हुआ? हवेली से मालकिन का फ़ोन है, वह छोटे मालिक को बुला रही हैं, दिलदार ने कमरे से निकलते हुए बताया। सरवरी उसके साथ हो ली थी। ऊपर पहुंचकर दिलदार ने दरवाजे को हैंडल को दरवाजे के हैंडल को धीरे से घुमाया, लेकिन दरवाज़ा ना खुला। वह अंदर से बंद था। फिर वह दरवाज़ा खटखटाने ही वाला था कि सरवरी ने उसे आवाज़ दी, दिलदार इधर आ। सरवरी की आवाज़ में कुछ ऐसी बात थी कि वह चौंके बिना ना रहा। वह उसके निकट पहुंचकर बोला, हाँ क्या हुआ? सरवरी उसका हाथ थामकर खामोशी से खिड़की की तरफ ले गई। खिड़की शीशे की थी और बीच से थोड़ा सा पर्दा सरका हुआ था। भीतर लाइट जल रही थी और बीच से थोड़ा सा पर्दा सरका हुआ था। खुले हुए पर्दे से समीर राय साफ नजर आ रहा था। वह गीले तौलिए से नमीरा का मुंह साफ कर रहा था। लगता है छोटे मालिक पागल हो गए, कोई लाश का भी मुंह धुलाता है। दिलदार परेशान होकर बोला, अब क्या करूं सरवरी, दरवाज़ा बजाऊं? हाँ बजाओ, सरवरी ने मशवरा दिया। उन्हें बता दो कि मालकिन का फ़ोन आया है। दिलदार हिम्मत करके आगे बढ़ा और फिर दरवाज़ा बजाकर फ़ौरन पीछे हट गया। उसने अपनी बीवी को भी अपने करीब कर लिया। वह भयभीत लग रहा था, इसी अंदेशे से कि दरवाज़ा खोल समीर राय जाने क्या प्रतिक्रिया दिखाए। लेकिन दरवाज़ा बजाने को लेकिन दरवाज़ा बजाने का कोई असर नहीं हुआ। कुछ देर की, कुछ देर के इंतज़ार के बाद भी दरवाज़ा नहीं खुला था। दिलदार आगे बढ़ने के बजाय पीछे हट गया। उसने अब सरवरी को आगे कर दिया था। मजबूर सरवरी को दरवाज़ा खटखटाना पड़ा। कुछ क्षणों बाद भीतर से खटपट की आवाज़ आई। दरवाज़ा खुला और समीर राय का चेहरा दिखा। सरवरी उसका चेहरा देखकर सिहर गई। समीर राय के चेहरे पर दीवानगी के भाव थे। उसकी आँखें सुर्ख थी, जैसे वह रात भर न सोया हो। बाल बिखरे हुए थे, लिबास बेतरतीब था। सरवरी, नाश्ता लाओ। वह सरवरी को देखते ही बोला था, मेरी नमीरा कब से नाश्ते का इंतज़ार कर रही है? हाय अल्लाह! समीर राय की बात सुनकर सरवरी बदहवास होकर एकदम पीछे हट गई। छोटे मालिक, हवेली से मालकिन का फ़ोन आया, वह आपको बुला रही हैं। दिलदार आगे बढ़कर बोला, अरे बेवकूफ़, मेरी बात सुन। मेरी नमीरा रात से भूखी है, उसके लिए जल्दी से नाश्ता ला, जा, जल्दी कर। समीर राय ने अपनी कही। दिलदार की बात तो उसने जैसे सुनी नहीं थी। छोटे मालिक, मैं अभी नाश्ता नाश्ता ले आती हूँ। सरवरी बोल उठी, आप तब तो मालकिन से बात कर लें। कौन मालकिन? समीर राय ने खोए खोए अंदाज में पूछा। आपकी अम्मी छोटे मालिक। सरवरी ने हैरत व परेशानी से जवाब दिया, क्या आप अपनी माँ को भी भूल गए? यहाँ से दफ़ा हो जा सरवरी। समीर ने उसे घूरा, मेरा कोई नहीं है, मेरी बस नमीरा है। जा, जल्दी नाश्ता ला। वह कब से नाश्ते का इंतज़ार कर रही है? इतना क्या उसने धड़ाक से दरवाज़ा बंद कर लिया। वे दोनों हैरान परेशान से एक दूसरे का मुँह ताकने लगे। अब क्या करें? दिलदार बोला, मालकिन को क्या बताएँ? मालकिन से कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है दिलदार, उन्हें साफ साफ बता दे। सरवरी सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ते हुए बोली तो तू बात कर लेना। तू उन्हें समझा कर बता देगी। दिलदार ने उसके साथ सीढ़ियाँ उतरते हुए कहा, ठीक है, चल मैं करती हूँ बात। सरवरी ने हिम्मत दिखाई। नीचे पहुंचकर सरवरी ने कालीन पर बैठते हुए रिसीवर उठाया और नफीसा बेगम को वह सब बता दिया जो उसने देखा व सुना था। वह सब कुछ सुनकर नफीसा बेगम के तो जैसे होश ही उड़ गए। उसका इकलौता व लाडला बेटा और उसकी यह हालत। वह अगर सचमुच पागल हो गया तो वह तो कहीं की नहीं रहेगी। उसने फ़ौरन अपने आप को संभाला और समीर राय की विक्षिप्तता के मद्देनज़र उसने सरवरी को हिदायत दी। सरवरी देख, छोटे मालिक का ख्याल रखना। दिलदार से कहकर बंगले के गेट पर ताला डलवा दे, कहीं छोटे मालिक बाहर न निकल जाएँ। मैं अभी बड़े मालिक के साथ निकल रही हूँ, तुम दोनों हमारे पहुँचने तक छोटे मालिक का ख्याल रखो। वह जैसा कहें कर देना, ठीक है? जी मालकिन ठीक है, आप बेफिक्र हो जाएँ, हम वैसा ही करेंगे जैसा आपका हुक्म है। सरवरी का जवाब सुनकर नफीसा बेगम ने राहत महसूस की। वह जानती थी कि सरवरी एक सुदृढ़ गृह गृहस्थन है और वह समीर राय को अच्छी तरह से संभाल लेगी। उसने रिसीवर नीचे रखा तो सामने ही बैठे हुए रोशन राय ने अपनी मूछों को ताप दिया, फिर पूछा, क्या हुआ नफीसा? फ़ौरन मुंबई चलने का इंतज़ाम करें। हमारे बेटे ने पूरी रात लाश के साथ गुजारी है, वह बहकी बहकी बातें कर रहा है, कहीं वह सचमुच ही पागल ना हो जाए। नफीसा बेगम की आवाज़ में कंपन था। क्या कह रहा है, कुछ बताओ तो? रोशन राय ने पूछा। वह लाश का मुँह धुला रहा है, लाश के लिए नाश्ता मंगा रहा है, आया कुछ समझ में? नफीसा बेगम ने ठंडी आह भरी। रोशन राय के चेहरे पर भी चिंता के भाव उभरे। वह उठ खड़ा हुआ। ये तो बड़ा संजीदा और ये तो बड़ी संजीदा और ख़तरनाक बात है। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, मैं रौली से कहता हूँ कि वह गाड़ी निकाले। ठीक है। नफीसा बेगम ने छलक आए आँसू पहुँचे और तैयारी में लग गई।
रौली ने गाड़ी बंगले के गेट के सामने रोककर पहले दो बार हॉर्न बजाया, फिर गाड़ी से उतरकर गेट की कॉल बेल भी दो तीन बार बजाई और फिर स्टेयरिंग पर आ बैठा। दिलदार भागकर गेट तक आया। सरवरी भी बंगले से बाहर आ गई। दिलदार ने ताला खोल गेट के दोनों पट खोल दिए। रौली गाड़ी अंदर लेता चला आया। गाड़ी रोक उसने फुर्ती से उतरकर पिछला दरवाज़ा खोला। पहले रोशन राय और फिर नफीसा बेगम उतरी। दिलदार ने दोनों को सलाम किया और हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। वे दोनों सिर के इशारे से सलाम का जवाब देते हुए बंगले में दाखिल हो गए। रोशन राय ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठ गया। नफीसा बेगम बेडरूम में जा घुसी और बेड पर अधलेटी सी बैठ गई। सरवरी ने फ़ौरन मालकिन के पैर पकड़ लिए और उन्हें आहिस्ता आहिस्ता दबाने लगी। समीर कहाँ है? नफीसा बेगम ने पूछा। छोटे मालिक ऊपर ही हैं, मैं उन्हें नाश्ता दे आई थी, सरवरी ने बताया। वह अभी तक बेडरूम से निकला नहीं? नफीसा चिंतित दिखने लगी। नहीं मालकिन, आओ मेरे साथ ऊपर चलो। नफीसा बेगम ने पैर पलंग से लटकाए। सरवरी ने जल्दी से उन्हें जूते पहनाए और पीछे हटकर खड़ी हो गई। नफीसा बेगम बेडरूम से बाहर आई, राहदारी पार करके सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। सरवरी उसके पीछे ही थी। नफीसा बेगम का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। ऊपर पहुंचकर उसने दो लंबे लंबे सांस लिए और सरवरी को दरवाज़ा खटखटाने के लिए खटखटाने का इशारा किया। सरवरी ने दरवाजे पर दस्तक देने के साथ आवाज़ भी लगाई, छोटे मालिक, छोटे मालिक, दरवाज़ा खोलिए। अंदर से खटपट की आवाज़ें आई, फिर दरवाज़ा खुल गया। समीर राय का बदशत ज़दा चेहरा सामने था। नफीसा बेगम बेटे का चेहरा देखकर भौचक्की रह गई। दिल एक टीस दिल में एक टीस सी उठी और उसने आगे बढ़कर समीर राय का चेहरा अपने दोनों हाथों में ले लिया और फिर भर्राई आवाज़ में बोली, मेरे चांद, ये तूने अपनी क्या हालत बना ली है? समीर राय ने उन्हें अजनबी निगाहों से देखा और अपना चेहरा उनके हाथों से अलग कर लिया। फिर पलटा वह कमरे के अंदर चला गया। नफीसा बेगम उसके पीछे लपकी। कमरे का बुरा हाल था। नमीरा की लाश बेड पर पड़ी थी और नाश्ता उसके चारों ओर बिखरा हुआ था। समीर राय ने उसे भरपूर नाश्ता कराने की कोशिश की थी। नमीरा के मुंह पर जैम, मक्खन, ब्रेड के पीस लिपटे हुए थे। कपड़ों पर चाय बिखरी पड़ी थी। समीर राय के हाथों में बटर लगा पीस अब भी मौजूद था। वह बड़ी फिक्रमंदी से नमीरा की तरफ बढ़ा, जैसे नाश्ते में देर हो रही हो। उसने बड़े चाव से पीस नमीरा के मुंह में रखा हुआ बोला, नमीरा जल्दी से नाश्ता कर लो प्लीज़, ये लोग आ गए हैं, सब छीन कर ले जाएंगे तुमसे। नहीं बेटे, तुम परेशान ना हो, मैंने नमीरा के लिए ढेरों खाना बनवाया, मैं उसे अपने हाथों से खिलाऊंगी। नमीरा से कोई कुछ नहीं छीनेगा बेटे। बेटे की मनोस्थिति पर अंदर ही अंदर रोते हुए धीरज दर्शाते हुए बोली, हाँ। समीर राय का चेहरा खुशी से दम उठा दमक उठा। तुम बहुत अच्छी हो, तुम बहुत अच्छी हो, तुम कौन हो? हाय मेरे लाल, नफीसा बेगम का कलेजा छलनी हो गया। तुम मुझे नहीं पहचानता? अरे मैं तेरी माँ हूँ। अच्छी, अच्छा तुम मेरी माँ हो? उसकी आंखों में कोई पहचान नहीं थी। सुना तुमने नमीरा, मेरी माँ आई है। बेटे के अजनबी लहजे पर नफीसा पर दुख का पहाड़ ही तो टूट पड़ा। उसने आगे बढ़कर समीर राय को अपनी बाहों में भर लिया और रोते हुए बोली, मैं तेरी माँ हूँ, तू मुझे पहचानता क्यों नहीं?
पहचान तो रहा हूँ, नमीरा को बता रहा हूँ कि तुम मेरी माँ हो। नमीरा, सुनो, ये मेरी माँ है, इन्हें अच्छी तरह पहचान लो। समीर राय के लहजे में अजनबियत अभी भी थी। वह नफीसा की तरफ़ देखते हुए बोला, इसके लिए खाना लाओ, मेरी नमी, मेरी नमीरा भूखी है। हाँ, मैं इसके लिए बहुत सा खाना लाई हूँ। मैं तुम्हारी नमीरा को अपने हाथ से खाना खिलाऊँगी। आओ तुम नीचे चलो, चलकर खाना देख लो क्या क्या खाएगी तुम्हारी नमीरा। नफीसा ने बड़े अपनत्व से कहा। हाँ ये ठीक है, समीर राय ने सहमति जतलाई। वह माँ की बाहों से निकलकर फिर नमीरा के पास जा खड़ा हुआ और धीरे से बोला, नमीरा तुम क्या क्या खाओगी मुझे बताओ। फिर वह कान लगाकर जैसे कुछ सुनने लगा। फिर उसने गर्दन हिलाई जैसे जैसे सब समझ गया हो। वह बोला था, ठीक है नमीरा, मैं सब समझ गया, मैं अभी तुम्हारी पसंद की डिशें लाता हूँ। उसने माँ को चलने को कहा, वह इशारा किया। वह तो जैसे जल्दी में था। जल्दी से कमरे से निकलकर सीढ़ियाँ उतरने लगा। नीचे उतरकर वह राहदारी में आकर रुक गया। खड़े होकर चारों तरफ़ बावलों की तरह देखने लगा, जैसे वह किसी अजनबी सी जगह आ गया हो। नफीसा उसके पीछे पीछे थी। वह उसके करीब आ उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, इधर आओ बेटे। समीर राय ने एक नज़र उसे देखा, फिर खामोशी से उसके साथ चला चल दिया, जैसे किसी अंधे को लाठी का सहारा मिल गया। नफीसा बेगम उसे अपने साथ नीचे वाले बेडरूम में ले आई और दरवाज़ा भीतर से बंद कर दिया। तभी उसने दरवाजे के लॉक में चाबी घूमने की आवाज़ सुनी। ताला बंद होने की आवाज़ पर उसने सुकून का सांस लिया और समीर राय को संबोधित करते हुए बोली, बैठ जाओ, बैठ जाओ बेटे। जी, समीर राय ने कहा। वह यंत्रवत सा बेड पर बैठ गया। माँ ने बेटे का चेहरा गौर से देखा तो दिल पर आरी सी चल गई। दो दिन में उसकी हालत क्या से क्या हो गई थी। बिखरे बाल, सुर्ख आंखें, जर्द चेहरा, बेतरतीब लिबास, यह तो वह समीर ही नहीं था। बेटा, नमीरा तुम्हारी शिकायत कर रही थी। नफीसा बेगम ही नहीं। बेटा, नमीरा तुम्हारी शिकायत कर रही थी। नफीसा बेगम कुछ सोच कर बोली, मेरी शिकायत? वह क्या? समीर राय के चेहरे की जर्दी में उदासी घुल मिल गई। हाँ बेटा, शिकायत तो वो करेगी ना, कोई बीवी अपने शौहर को इस हालत में नहीं देख सकती। क्यों, मुझे मुझे क्या हुआ? समीर राय ने अपने आप पर नज़र डालते हुए कहा। वह कह रही थी इन्होंने ना मुंह हाथ धोया, ना कपड़े बदले हैं और ना ही कुछ खाया है। ओह ठीक है, मैं बाथरूम में जाकर मुंह हाथ धो लेता हूँ, तुम बाथरूम में जाओ, मैं नमीरा से तुम्हारे कपड़े मंगवाती हूँ। ठीक है। समीर राय बड़ी सआदतमंदी से बाथरूम में चला गया। समीर के बाथरूम में जाते ही नफीसा ने दरवाज़ा बजाया। बाहर से फ़ौरन आवाज़ आई, जी मालकिन। मेरा सूटकेस लाओ जो हवेली से लाई हूँ। जी मालकिन, सरवरी ने जवाब दिया। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुला और सरवरी एक सूटकेस लिए अंदर आई और उसे मेज पर रखकर फ़ौरन वापस लौट गई। दरवाजे में फिर से ताला लग गया। नफीसा बेगम ने सूटकेस से समीर राय के कपड़े व शेविंग बॉक्स निकाला और बाथरूम का दरवाज़ा खटखटाया। समीर राय ने थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर हाथ बाहर निकाला। नफीसा ने कपड़े और शेविंग बॉक्स उसे थमाते हुए कहा, नबीना ने कहा है कि शेव भी बना लें। समीर राय कुछ ना बोला और कपड़े व बॉक्स ले लिया व बाथरूम का दरवाज़ा बंद कर लिया। पंद्रह बीस मिनट बाद जब वह बाथरूम से बाहर आया तो उसका रूप ही बदला हुआ था। नफीसा बेगम ने उसे देखकर सुकून की सांस ली।
बैठो समीर, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। नफीसा ने उसका हाथ पकड़कर उसे बेड पर बिठाने की कोशिश की। नहीं, समीर राय ने फ़ौरन ही अपना हाथ छुड़ा लिया और दरवाजे की तरफ़ बढ़ते हुए बोला, मुझे नमीरा के लिए खाना लेकर जाना है। वह मेरा इंतज़ार कर रही होगी। समीर राय खाना अभी तक नहीं भूला था। नफीसा बेगम का ख्याल था कि वह जब नहा धोकर आएगा तो उसमें थोड़ा सा, थोड़ा बहुत बदलाव ज़रूर आएगा, लेकिन वह तो वहीं का वहीं था, अपनी नमीरा की याद में डूबा हुआ, नमीरा के लिए चिंतित। समीर राय ने दरवाजे का हैंडल घुमाकर दरवाज़ा अपनी तरफ़ खींचा, लेकिन दरवाज़ा न खुला। दरवाज़ा तो लॉक था, वह खुलता कैसे? उसने दूसरी बार हैंडल घुमाया, लेकिन दरवाज़ा टस से मस नहीं हुआ। अब उसका धैर्य धीरज जाता रहा। वह झुंझला कर बोला, ये दरवाज़ा क्यों नहीं खुलता? खोलो दरवाज़ा। बेटा समीर, नफीसा बेगम जल्दी से उसके निकट आ गई। बेटा आओ, इधर आओ, मेरे पास बैठो, मेरी बात सुनो। मुझे कुछ नहीं सुनना, जल्दी से दरवाज़ा खोलो। यह किस गधे के बच्चे ने बंद किया है? मैं उसे गोली मार दूँगा। उसने गुस्से से दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलते क्यों नहीं? लेकिन दरवाज़ा तो बाकायदा एक मंसूबे के तहत बंद किया गया था और उनकी उस प्लानिंग पर बाहर अमल हो चुका था। जब समीर राय ने धाड़ धाड़ दरवाज़ा बजाया, कई लातें दरवाजे पर मारी और गुस्से से चिल्लाया, गधे के बच्चों, दरवाज़ा खोलो। तब अचानक दरवाज़ा, दरवाजे में चाबी घूमी और दरवाज़ा खुल गया। सामने दिलदार खड़ा था, उसके हाथ में चाबी थी। उसे देखते ही समीर राय आग बबूला हो गया। उसने आओ देखा ना था, एक जोरदार थप्पड़ दिलदार के मुँह पर रसीद कर दिया। इतने ज़ोर से कि दिलदार का मुँह फिर गया। कुत्ते के बच्चे, तूने दरवाज़ा कैसे बंद किया? उसने आग भरी आँखों से उसे घूरा व फिर भागता चला गया। उसने बड़ी तेज़ी से राहदारी पार की और धड़ाधड़ सीढ़ियाँ चढ़ता चला गया। वह ऊपर पहुँचा। ऊपर के बेडरूम का दरवाज़ा खुला हुआ था। वह पागलों की तरह भागता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। उसका कंधा दरवाजे की चौखट से टकराया। वह गिरते गिरते बचा। कंधे पर तीव्र चोट लगी थी, लेकिन उसने इसकी परवाह नहीं की। वह अपने दोनों हाथ फैलाए जब बेड के निकट पहुँचा तो वहाँ का नक्शा ही बदला हुआ था। बेड पर नमीरा की लाश मौजूद न थी। बेडशीट बदली जा चुकी थी। कमरे की अच्छी तरह सफ़ाई कर दी गई थी। अभी कुछ देर पहले यहाँ जो गंदगी थी उसका कहीं पता नहीं था। इस वक्त वह कमरा एक आलीशान बंगले का आलीशान बेडरूम लग रहा था। नमीरा कहाँ गई? वह बड़बड़ाया। उसने तेज़ी से कमरे में चारों तरफ़ नज़र दौड़ाई, मगर वह उसे कहीं नज़र नहीं आई। नमीरा, तुम कहाँ हो? उसने ज़ोर से पुकारा। फिर शायद उसे ख्याल आया कि नमीरा कहीं बाथरूम में ना हो। वह लपक कर बाथरूम के दरवाजे पर पहुँचा। दरवाज़ा बंद था। उसने बहुत धीरे से आवाज़ दी, नमीरा? अंदर से कोई आवाज़ ना आई तो उसने दरवाजे का हैंडल घुमाया। दरवाज़ा खुल गया। अंदर अंधेरा था। वह दरवाज़ा बंद करके वापस लौटा तो किसी ने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। दरवाज़ा लॉक करके सरवरी ने चाबी नफीसा बेगम के हाथ में दे दी और खुद ज़रा पीछे हटकर आदर के साथ खड़ी हो गई। समीर राय को जब एहसास हुआ कि कमरा बाहर से लॉक कर दिया गया है तो वह दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से पीटने लगा। खोलो कमीनो, दरवाज़ा खोलो, कुत्तों के पिल्लो, दरवाज़ा खोलो। अपने बेटे की विक्षिप्त चीखें वह दरवाजे के से पीछे लगाए बड़ी खामोशी से सुन रही थी। वह समीर राय को बहला फुसलाकर इसलिए नीचे ले आई थी कि रोशन राय की योजना अनुसार नमीरा की लाश यहाँ से हटा दी जाए। नमीरा की लाश हटाने में मुश्किल से चंद मिनट लगे। रौली दो बंदों के साथ नमीरा की लाश को आनन फानन में गाड़ी में डालकर ले गया। उसके बाद समीर राय को पता नहीं चला कि नमीरा को कहाँ दफनाया गया। दफनाया भी गया या उसे समुद्र में कहाँ बहा दिया गया, किसी खड्डे में फेंक दिया गया या किसी जंगल में जानवरों को, जानवरों के नोचने खाने के लिए डाल दिया गया। रोशन राय और नफीसा बेगम दोनों का ही ख्याल था कि समीरा राय ने नमीरा की मौत का सदमा कुछ ज़्यादा ही ले लिया है, इसलिए जितनी जल्दी संभव हो नमीरा की लाश को उससे अलग कर दिया जाए। वैसे भी एक लाश को किसी जिंदा आदमी के साथ किस तरह रहने दिया जा सकता था। समीर राय कमरे में बंद बुरी तरह चीख रहा था। अपने बेटे की विक्षिप्त चीखें सुनकर नफीसा बेगम का दिल किसी पत्ते की तरह कांप रहा था। वह अपना दिल मुट्ठी में भींचे अपने आंसू पीने की कोशिश कर रही थी। इतने में अंदर से खिड़की का शीशा टूटने की आवाज़ आई। खिड़की पर जाली का मजबूत फ्रेम लगा हुआ था। समीर राय ने खिड़की खोलने के बजाय गुस्से में आकर तोड़ दी। नफीसा बेगम शी, शीशा टूटने की आवाज़ सुनकर खिड़की की तरफ लपकी। वह नफीसा बेगम को देख को बाहर देखकर चीखा, मेरी नमीरा कहाँ है? वह मर गई है। वह अब इस दुनिया में नहीं है मेरे बेटे। तुम झूठ बोलती हो। मेरी बात का एतबार करो मेरे बेटे, वह मर चुकी है। तू खुद ही तो उसकी लाश उठाकर लाया था। न, नहीं, वह बड़े जोर से चीखा, वह नहीं मर सकती, उसे कोई नहीं मार सकता। यह कहकर उसने दूसरी खिड़की के शीशे पर घूसा मारा। शीशा छनाक से टूट गया। नफीसा बेगम से अब उसकी हालत देखी नहीं जा रही थी। वह तेजी से नीचे ड्राइंग रूम में पहुंची, जहां रोशन राय एक सोफे में धंसा किसी सोच में डूबा हुआ था। बदहवास नफीसा बेगम को देखकर वह एकदम खड़ा हो गया। क्या हुआ? समीर की हालत अच्छी नहीं है, उस पर जुनून सवार है, वह पागल हो गया। जल्दी से किसी डॉक्टर को बुलवाएं, नहीं तो वह अपने आप को जख्मी कर लेगा। वह खिड़कियों के शीशे तोड़ रहा है। नफीसा बेगम बोलते बोलते रो पड़ी। अच्छा अच्छा बाबा, रो मत, मैं अभी करता हूँ, तुम परेशान मत हो। यह कहकर उसने अपनी पॉकेट डायरी निकाली और दोबारा सोफे पर और दोबारा सोफे पर बैठ गया। उसने सोफे पर रखा मोबाइल फ़ोन उठाया व डायरी में अपने एक परिचित लोकल डॉक्टर अंसारी के नंबर देख उसके नंबर मिलाए। डॉक्टर अंसारी 20 मिनट में ही उसके साथ एम्बुलेंस लेकर बंगले पर पहुंचा। डॉक्टर अंसारी जब ताला खोलकर समीर के बेडरूम में दाखिल हुआ तो समीर राय बेड पर बैठा चीख रहा था। उसके हाथ शीशा तोड़ने की वजह से लहूलुहान थे। डॉक्टर ने पहले किसी तरह बहला फुसलाकर समीर राय को बेहोश बेहोशी का इंजेक्शन लगाया। कुछ ही देर में समीर राय की आंखें बंद होने लगी और फिर तेज़ी से उसको नींद आती चली गई। फिर समीर राय को एम्बुलेंस में डालकर एक प्राइवेट हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया। यहाँ एक माहिर मनोचिकित्सक की देख रेख में फ़ौरन उसका उपचार शुरू हो गया। रोशन राय ने वहाँ के डॉक्टरों को सिर्फ इतना बताया कि समीर राय की बीवी का देहांत हो चुका है। उसे अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत थी और चूंकि उसकी मौत अचानक हुई, इस वजह से वह अपनी बीवी की मौत का यकीन नहीं कर रहा। सदमे से वह जुनून का शिकार हो गया। विशेषज्ञ डॉक्टर ने पहले चरण में उसे सुकून देने वाली दवाएं देनी शुरू कर दी।
नमीरा की लाश रोशन राय की हवाई जहाज़ जैसी गाड़ी की पिछली सीट पर आहिस्ता आहिस्ता हिल रही थी। लाश पर एक सफ़ेद चादर डाल दी गई थी। लाश के लगातार हिलने की वजह से वह चादर अब उसके चेहरे से हट गई थी। उसका एक हाथ फिसल कर नीचे आ गया था, जो अब लाश के साथ झूल रहा था। नमीरा के चेहरे पर कोमलता थी, एक हल्की सी मुस्कुराहट थी। यह महसूस ही नहीं होता था कि उसको मरे हुए काफ़ी वक्त हो चुका है। गाड़ी अपनी फुल स्पीड से सफ़र तय कर रही थी। रौली कभी कभी पीछे मुड़कर देख लेता था, यही देखने को कि लाश किस पोजीशन में है, कहीं हिल हिल कर सीट के नीचे तो नहीं आ रही। वे मुंबई से काफ़ी दूर निकल आए थे। वो नमीरा को ठिकाने लगाने निकला था। रोशन राय ने बस इतना ही कहा था कि इसे ठिकाने लगा दो, ये नहीं बताया था कि कहाँ और कैसे। अब ये मामला उसकी अपनी इच्छा पर था और वह सोच रहा था कि इस काम को कहाँ और कैसे निपटाया जाए। वह सागर तट के साथ साथ सफ़र कर रहा था और शहर से बहुत दूर वीरानों में थी। उसने कुछ सोचा, वह गाड़ी समुद्र के निर्जन रेतीले किनारे की तरफ़ मोड़ दी। दूर तक रेती रेत थी। ऊँचे नी, ऊँचे नीचे रेत के टीले फैले हुए थे। गाड़ी जब इस रेतीले रास्ते पर काफ़ी आगे आ गई तो रौली को यकीन हो गया कि इन वीरानों में किसी इंसान का गुजरना मुश्किल है, तो उसने एक जगह गाड़ी रोक दी। उसने अपने साथ बैठे हुए दोनों बंदों को गाड़ी से उतरने का इशारा किया और खुद भी नीचे उतर गया। उसने रेत पर खड़े होकर अपनी कमर सीधी। वह काफ़ी देर से ड्राइविंग कर रहा था। फिर उसने चारों तरफ़ एक निरीक्षणात्मक निगाह डाली। दूर तक वीराना व सन्नाटा था। रौली को निकट ही एक खड्डा नज़र आया। यह गड्ढा दो तीन फुट गहरा था। इस गड्ढे को अपने काम के लिए चुन लिया। उसने अपने एक साथी की मदद से नमीरा की लाश को गाड़ी से निकाला और उसे धीरे से उस गड्ढे में उतार दिया। उस पर चादर डालकर उसके हाथ पैरों को हाथों पैरों तले दबा दी। उसने एक तैयारशुदा उसे एक तैयारशुदा कब्र मिल गई थी। वे तीनों मिलकर अपने हाथों से रेत को उस गड्ढे में गिराने लगे। तभी रौली को ख्याल आया कि एक प्लास्टिक की बाल्टी गाड़ी में है। उसने वह बाल्टी गाड़ी से मंगवा ली और फिर बाल्टी से ही रेत भर भर कर लाश पर डालने लगा। यूँ तीनों ने मिलकर शीघ्र ही गड्ढे को रेत से ढक दिया। देखते देखते वह एक कब्र सी दिखाई देने लगी। रौली को जब यह इत्मीनान हो गया कि नमीरा की लाश अच्छी तरह से सुरक्षित हो गई है तो वह हाथ झाड़ता उठ खड़ा हुआ और गाड़ी की तरफ़ बढ़ गया। रौली के स्टेयरिंग संभालते ही उसके दोनों साथी भी उसके साथ बैठ गए। रौली ने दूर से उसे रेत की कब्र पर रौली ने दूर से उस रेत की कब्र पर एक नज़र डाली और फिर गाड़ी स्टार्ट करके स्टेयरिंग को तेज़ी से घुमाया। फिर गाड़ी अब वापस हाईवे की तरफ़ जा रही थी। गाड़ी जब उस रेत की कब्र से बहुत दूर निकल गई तो पश्चिम दिशा से एक ऊँचे कद का व्यक्ति आता नज़र आया। उसका रुख नमीरा की कब्र था। वो हालाँकि एक एक कदम करके चल रहा था, दौड़ नहीं रहा था, न तेज चल रहा था। इसके बावजूद यूँ लगता था जैसे वो हवा के घोड़े पर सवार हो। वो देखते ही देखते कब्र के निकट आ पहुँचा। वह करीब आठ फुट ऊँचे कद का आदमी था, एकदम काला भुजंग, चमकता हुआ काला बद काला बदन। उसने केवल एक सफ़ेद चादर अपने शरीर पर लपेट रखी थी। ऊपर का बदन नंगा था और यह चादर भी घुटनों से ऊपर थी। नंगे पाँव, बड़ी और सफ़ेद आँखें, चमकती हुई काली पुतलियाँ, मोटे मोटे होंठ, थोड़ा खुला हुआ मुँह और उसमें से झांकते हुए सफ़ेद दांत, घुंघराले सख्त बाल, चेहरा दाढ़ी मूछों से साफ, कंधे पर एक मोटी सी जंजीर और उसमें बंधी एक घंटी। यह घंटी बाएँ हाथ के बाएँ हाथ में बाएँ हाथ के निकट लटकी हुई थी। जंजीर लोहे की थी, जबकि घंटी पीतल की। जब वे कब्र के निकट आ रहा था तो वह घंटी टन टन बज रही थी। यह अजीब गरीब शख्स कब्र के सामने आ खड़ा हुआ। उसने अपनी दोनों टांगें फैलाई, फिर जंजीर में बधी हुई घंटी उतारी। सीधे हाथ में घंटी की जंजीर पकड़कर घंटी को एक दायरे में घुमाया और फिर झुककर बड़े ज़ोर से घंटी को कब्र पर मारा और बोला, मैं हूँ हूरा। एकदम रेत का बादल सा उठा और वह काला देव रेत के इस बादल में छिप गया। एक हॉलनुमा कमरा, जिसकी चारों दीवारों में छोटे छोटे ताक बने हुए थे और इन ताकों में बेशुमार बुत खड़े हुए थे। दीवारें सफ़ेद थी और कमरे की छत लाल सुर्ख थी, जबकि कमरे का फर्श ईंटों का बना हुआ था और ये ईंटें भी सुर्ख थी। कमरे के ठीक मध्य में एक छोटा सा काला गद्दा बिछा हुआ था और इस पर गुलाबी कपड़ों में एक नवजात बच्ची लेटी हुई थी। वह मुश्किल से दस बारह दिन की होगी। वह तड़प तड़प कर रो रही थी, शायद भूख से बिलख रही थी। इस कमरे की हर दीवार में एक दरवाज़ा था। ये चारों दरवाजे सुर्ख रंग के थे। इन चारों दरवाज़ों पर एक सुनहरे सुनहरे सांप की आकृति बनी हुई थी। यह आकृति सोने से बनाई गई थी और इस सोने में ढले सांपों को कालों से जड़ दिया गया था। जब बच्ची की चीखें ज़्यादा ऊँची होने लगी और वो भूख से ज़्यादा बेताब नज़र आई तो एक का एक चारों दरवाजे एक साथ खुले और इन दरवाज़ों से जो चीज़ बरामद हुई उसकी वजह से बच्ची एकदम खामोश हो गई। वे तेज़ हवा के झोंके थे। यह हवा बंगलों की सूरत में, बगोलों की सूरत में कमरे में दाखिल हुई थी। सागर तट पर चलने वाली हवा से भी तेज़ थी यह हवा। इस हवा में एक महक सी रची थी, एक विशिष्ट महक। कमरे में एकाएक ही तेज़ हवा के दाखिल हो जाने की वजह से बच्ची भी घबरा गई थी। उसके शरीर के कपड़े उड़े जा रहे थे। उसके नीचे बिछे गद्दे का कोना भी हवा के वेग से बार बार उठ रहा था। तेज़ हवा बच्ची की आँखों में घुस रही थी, इसलिए वह अपनी आँखों को बार बार बंद कर रही थी। बड़ी खूबसूरत, बड़ी प्यारी सी बच्ची थी। हवा की वजह से यूँ आँखें झपकाती और भी प्यारी लग रही थी। हवा की अचानक आमद ने इस बच्ची को चौंका दिया था, इसलिए वह सहम कर खामोश हो गई थी। फिर, पर फिर कुछ एक क्षणों के बाद ही उसने दोबारा रोना शुरू कर दिया। दरवाजे खुलते ही हवाएँ जिस तेज़ी से अंदर दाखिल हुई थी, उसी तेज़ी से वो कमरे से निकल गई। चारों दरवाजे अब भी खुले थे, लेकिन अब कमरे में ज़रा सी भी हवा महसूस नहीं हो रही थी। बच्चे के कपड़े भी नहीं हिल रहे थे। बच्ची अब फिर बिलक बिलक कर रोने लगी थी। उसकी नन्ही चीखें पूरे कमरे में गूंज रही थी। वह भूख से बेहाल थी और कोई पूछने वाला नहीं था। हवा भी बस चक्कर लगाकर चली गई थी। वह और कर भी कह सकती थी। फिर सहसा तीन दरवाजे धाड़ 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 करके बंद हो गए। यूँ महसूस हुआ जैसे किसी ने इन दरवाज़ों के भारी किवाड़ों को ज़ोर से धक्का देकर बंद कर दिया हो। बंद होते दरवाज़ों की धमाकेदार आवाज़ों की वजह से एक बच्ची रोते रोते एक बार फिर चुप हो गई। दरवाजे बंद होने की वजह होने की आवाज़ पर वो मारे डर के लेटे लेटे उछल सी जाती थी।
अब आवाज़ें आनी बंद हो गईं तो उसने फिर रोना शुरू कर दिया। फिर चौथे दरवाजे से जो अभी तक खुला हुआ था, एक औरत अंदर आ गई थी। वह काले लिबास में थी, सांवली रंगत, घने बाल, मुस्कुराती हुई काली आँखें। वह एक मदमाती अदा के साथ कमरे में दाखिल हुई और तेज़ी से चलती हुई उस बच्ची के पास पहुँची। उसने ईंटों के फर्श पर बैठकर उस बच्ची को गद्दे सहित उठाकर अपनी गोद में लिटा लिया। बच्ची मार बार मुँह खोल रही थी, हाथ पाँव मार रही थी। उसके नन्हे से प्यारे प्यारे होंठ काँप रहे थे। उस औरत ने बच्ची को बड़े प्यार से अपने सीने से लगा लिया। बच्ची बड़ी बेताबी से और हुमक हुमक कर दूध पीने लगी। वह औरत बच्ची के छोटे छोटे सुनहरे बालों पर धीरे धीरे हाथ फेरने लगी। पेट भरते ही बच्ची की खूबसूरत आँखें बंद होने लगी। फिर उसने दूध छोड़ दिया और गहरी नींद सो गई। बच्ची सोते हुए इतनी सुंदर लग रही थी कि वह औरत उसे प्यार किए बिना नहीं रह सकी। फिर उसने बच्ची को गद्दे सहित पुनः फर्श पर लिटा दिया और एक काली चादर से उसका मुँह ढककर खड़ी हो गई। तभी पीले कपड़े पहने एक औरत उस कमरे में दाखिल हुई और उसने आते ही बच्ची को अपनी गोद में उठाया और एक बंद दरवाजे की तरफ़ बढ़ी। वह दरवाजे के निकट पहुँची तो दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। यह औरत बच्ची को उठाए उस दरवाजे से निकल गई। उस औरत के निकलते ही दरवाज़ा खटाक से बंद हो गया। अब वह पहले वाली औरत जिसने बच्ची को दूध पिलाया था, वह खुले दरवाजे की तरफ़ बढ़ी। उसके चलने का एक खास अंदाज था। वह बड़ी अदा के साथ लहरा कर चल रही थी। इस औरत ने उसे दरवाजे में दाखिल होते हुए देख लिया था और उसे देखते ही उसकी आँखों में एक नफरत जाग उठी थी। वो और कोई नहीं, एक नाग था, काला नाग। वो बल खाता हुआ बहुत तेज़ी के साथ कमरे में दाखिल हुआ और फन फैलाकर उस औरत के सामने खड़ा हो गया, जैसे उसका रास्ता रोक लेना चाहता हो। वह औरत चलते चलते रुक गई और उसे सर्द निगाहों से देखते हुए बोली, क्या चाहता है तू? क्यों बार बार मेरे रास्ते में आता है? क्या तुझे अपनी ज़िंदगी प्यारी नहीं? उस काले नाग ने अपने फन को दाएँ बाएँ घुमाया, अपनी जीवा लपलपाते हुए अपनी आँखें उस औरत पर जमा दी, जैसे कहता हो, इश्क बिना क्या जीना, कुछ शर्म कर। तू जानता है कि तेरा इस तरह बार बार मेरे रास्ते में आना, मेरी राह रोककर खड़े हो जाना बेकार है। तू जानता है कि मैं कौन हूँ? मैं तबू हूँ, एक ऐसा पत्थर जिस पर किसी चीज़ का असर नहीं होता। अगर तेरे दिल में मुझे डसने की हसरत है तो फिर आ जा, डस ले। यह कहकर तबू ज़मीन पर अपने घुटने टेक कर बैठ गई और अपने दोनों हाथ फैला दिए। वो काला नाग जिसे तबू ने सोने का कहकर पुकारा था, वह तेज़ी से उसकी तरफ़ बढ़ा और उसके बिल्कुल नज़दीक पहुंचकर फिर अपना फन फैलाकर खड़ा हो गया। अब तबू के हाथ और उसके फन के बीच दो तीन इंच का फासला था। सोनेता जरा सा झुककर ही उसके हाथ को आसानी से काट सकता था। तबू की आँखों में रोष बढ़ता जा रहा था, जबकि सोनेता की आँखों में चाहत उभरती जा रही थी। वह एक ऐसा प्रेमी दिख रहा था जिसे अपनी प्रेमिका की बेरुखी बर्दाश्त नहीं हो रही थी और आज जैसे उसने कुछ कर गुजरने का फैसला कर दिया था। अब इंतज़ार किस बात का है? तूने मेरे निकट आने का दुस्साहस कर लिया तो अब शुरू हो जा। यह कहकर तबूत ने, तबू ने अपना हाथ उसके बिल्कुल करीब कर दिया। सुनेता ने किसी मदमस्त की तरह उसकी खूबसूरत उंगली पर ज़ोर से फन मारा और उसकी उंगली में दो दांत गड़ा दिए। बस, ये चंद लम्हे ही उसे जैसे मिलन के मिले। उसने जब पीछे हटकर तबूत के हाथ को दोबारा डसना चाहा तो वह ऐसा नहीं कर सका। वो झूम सा गया, उसका वार खाली गया। वह कुछ एक क्षण ईंटों के फर्श पर लौटता नज़र आया और अपनी जान गंवा बैठा। तबू ने उसे बड़ी नफरत व तिरस्कार से देखा। फिर बड़ी गरिमापूर्ण अदा के साथ उठी। उसने अपनी उंगली जहाँ सुनीता ने दांत मारे थे, अपने मुँह में ली और फिर कमल लहराती अदा के साथ चलती हुई कमरे से निकल गई। तबू के कमरे से निकलते ही वह चौथा दरवाज़ा भी बंद हो गया। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अनहोनी के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।